Jharkhand विधानसभा चुनाव को लेकर सीट बंटवारे पर अभी भी पेंच फंसा हुआ है। हालाँकि NDA और India गठबंधन दोनों ये दावा कर रहे हैं कि कोई समस्या नहीं है, सब कुछ ठीक है और सब मिलकर हम चुनाव लड़ेंगे और फॉर्मूला भी तय हो गया है। लेकिन अंदरखाने से ये खबर है कि दोनों पार्टियों के बीच, दोनों गठबंधनों के बीच घमासान जारी है, NDA हो या फिर India गठबंधन हो। NDA में टुंडी और बरहेट सीट को लेकर प्रत्याशी के नाम पर मंथन हो रहा है। एजेएसयू यानी ऑल Jharkhand स्टूडेंट्स यूनियन के अध्यक्ष सुदेश महतो टुंडी से लड़ना चाहते हैं चुनाव, सिल्ली सीट से भी वो चुनाव लड़ रहे हैं, यानी कि दो जगह से लड़ना चाहते हैं, सिल्ली और टुंडी से भी लड़ना चाहते हैं। सिल्ली और टुंडी में एक ही दिन वोटिंग से बीजेपी को दिक्कत है। India गठबंधन में धनबाद और बोकारो सीट को लेकर चिंतन चल रहा है। कांग्रेस के खाते में धनबाद और बोकारो सीट है। मधुकर आनंद हमारे संवाददाता इस वक्त जुड़े हुए हैं, Jharkhand के चुनाव को वो कवर कर रहे हैं, Jharkhand की राजनीति को भी वो समझते आ रहे हैं। जरा बताइए कि सब कुछ ठीक है या ये जो खींचतान की खबर आ रही है, इस खींचतान में आ, कितना जोर दिखाई दे रहा है अंदर खाने और कितनी परेशान है इसको लेकर पार्टियां?
देखिए आनंद जी, आपने जो कहा कि टुंडी को लेकर के जो समस्या है, बिल्कुल वो समस्या है और शुरुआती दौर से ही समस्या है। इसीलिए हिमंता जी ने कहा भी था कि एक दो सीटों पर अंतिम समय में फैसला लिया जाएगा। टुंडी में सुदेश महतो चाहते हैं कि वो वहां से भी चुनाव लड़ें, जबकि सिल्ली से वो चुनाव पहले से लड़ रहे हैं और उन्होंने नामांकन भी दाखिल कर दिया है। तो दोनों जगह पर एक ही दिन चुनाव है।
हम्म।
तो बीजेपी का अब कहना है कि आप दो जगह पर, दो ऐसे जगहों पर जिसकी दूरी है और उसके बाद एक ही दिन चुनाव है, तो ऐसे में कैसे लड़ सकते हैं?
हम्म।
तो इस बात को लेकर के दोनों के बीच जीत चल रही है। दूसरी तरफ अगर कांग्रेस की बात करें तो बोकारो और धनबाद ये दो सीट है जो कि कांग्रेस को मिली है और उस पर प्रत्याशी का उनको निर्धारण करना है। तो कांग्रेस की बात जहां तक की जाए तो बोकारो से राजेश ठाकुर जो कि पूर्व प्रदेश अध्यक्ष हैं कांग्रेस के, उनका नाम सबसे आगे चल रहा है। आज संभवतः इसकी घोषणा भी हो जाए। और दूसरी तरफ धनबाद में परेशानी यह है कि आखिर किसको प्रत्याशी बनाया जाए। चर्चा बहुत तेज है कि धनबाद से पूर्व मेयर जो रहे हैं चंद्रशेखर अग्रवाल, शेखर अग्रवाल भी उनको कहा जाता है, तो चंद्रशेखर अग्रवाल कांग्रेस में शामिल होकर के और धनबाद से चुनाव लड़ सकते हैं। तो फैसला आज ही कल में इसलिए होना, अम, प-, करना पड़ेगा क्योंकि 29 तारीख को दूसरे, अ, चरण के मतदान के लिए जो नामांकन की प्रक्रिया है वो पूरी होनी है।
हम्म।
तो अब 3 दिन शेष बचा है।
हम्म।
तो ऐसे हालात में बहुत जरूरी है कि जल्द से जल्द इस पर निर्णय किया जाए।
हम्म।
इस बीच आनंद जी, राजनीतिक उहापोह या राजनीतिक घटनाक्रम में दो महत्वपूर्ण बातें हैं। पहली बात NDA में बीजेपी की तरफ से है बीजेपी बागियों से तबाह हो गई है, परेशान नहीं तबाह हो गई है।
हम्म हम्म।
तबाही का आलम यह है कि मैं, आपको याद होगा हम और आप बात कर रहे थे तो पहले भी मैंने बताया था कि बीएल संतोष जब आए थे तो उन्होंने बागियों को मनाने की जिम्मेदारी कांग्रेस के प्रदेश स्तर के नेताओं को दी थी।
हम्म।
अब वो नेता लगातार जोर आजमाइश कर रहे हैं। अब आप बताइए कि हिमंता बिस्व शर्मा जो कि आसाम के मुख्यमंत्री हैं, वो लंबे समय से Jharkhand में ही हैं।
हम्म।
ऐसे समय और कल देर रात जो सूचना मिल रही है कि गुमला में जो बागी विधायक हैं उनके यहाँ वो मनाने के लिए गए थे। उधर लक्ष्मीकांत वाजपेयी जो पार्टी के Jharkhand प्रभारी हैं और राज्यसभा के सदस्य भी हैं, वो राज परिवार को मनाने देवघर गए थे। रविंद्र राय को किसी तरह से शिवराज जी ने मना लिया और मनाने के एवज में उनको प्रदेश कार्य कार्यकारी अध्यक्ष बनाना पड़ गया, जो कि चुनाव के समय में एक बहुत गलत संदेश बीजेपी की तरफ से गया है। जब बाबूलाल मरांडी पहले से ही अध्यक्ष यहाँ हैं, सारा कामकाज चल रहा है। चार दिन पहले Bharat Express से बातचीत में उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि बिल्कुल मेरे, आपको याद भी होगा, बिल्कुल मेरे नेतृत्व में चुनाव लड़ा जा रहा है और इसमें किसी को संदेह नहीं होना चाहिए।
हम्म हम्म।
तो संदेह तो बीजेपी के ही केंद्रीय नेता
ये भी हो सकता है कि ये भी हो सकता है कि चुनाव खुद लड़ रहे हैं बाबूलाल मरांडी, तो एक कार्यकारी अध्यक्ष रहे तो वो प्रचार ज़्यादा बेहतर ढंग से कर सकते हैं और एक संदेश ये भी कि बाबूलाल मरांडी के नेतृत्व में है तो अगले चेहरे के तौर पर भी उनको देखा जाए।
जी जी इसमें देखिए आनंद जी, दो बात है। राजनीतिक तौर पर देखा जाए तो इशारा दोनों तरफ का होता है।
हम्म।
जब आप एक उंगली उधर करते हैं तो तीन उंगली अपनी तरफ होती है।
हम्म।
इसका जो आपका सवाल है उसका सीधा जवाब है कि प्रदेश अध्यक्ष के रूप में उनको चुनाव लड़ना था, ये पहले से तय था, तो चुनाव से पहले भी कार्यकारी अध्यक्ष बनाया जा सकता था, लेकिन इसलिए नहीं बनाया गया क्योंकि रविंद्र राय नाराज हो गए थे और बाबूलाल जी के खिलाफ वो चुनाव लड़ सकते थे।
हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
और रविंद्र राय जो हैं वो बहुत ही मूल जमीनी कार्यकर्ता बीजेपी के हैं।
हम्म। हम्म।
आज भी अगर सच पूछा जाए तो संगठन में उनके जैसी पकड़ और उनके जैसा काम किया हुआ व्यक्ति बहुत कम है Jharkhand में।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसे हालात में अगर वो बाबूलाल के खिलाफ चुनाव लड़ जाते तो बहुत बड़ी बात हो जाती।
तो मुश्किलें पैदा हो जाती है और एक संदेश भी अच्छा नहीं जाता।
हालांकि अभी।
और भी इस पर हम चर्चा करेंगे, लेकिन अभी वक्त इतना ही है। बहुत बहुत शुक्रिया मधुकर हमारे साथ जुड़ने के लिए।